नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपनी ही यूट्यूब चैनल GO vlogs पे। एक मेल हथेली हमारे पास है और इस हथेली में ऐसा साइन बन रहा है कि आने वाले समय में अगर ये साइन एक्टिव हो जाता है, इसको उस जो पर्वत है उसकी ऊर्जा मिल जाती है तो जीवन में आप बहुत ज़्यादा तरक्की करेंगे, बहुत ही ज़्यादा तरक्की करेंगे। जैसे कभी-कभी हम देखते हैं ना कि हमारे आसपास कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनका जो प्रारंभिक जीवन है बहुत अच्छा नहीं होता है, उनका जीवन परेशानी भरा होता है और एक-एक चीज़ के लिए तरसते हैं। और यंग एज में भी कुछ लोग देखने को ऐसे मिल जाते हैं, तीस पैंतीस या छत्तीस साल तक बहुत संघर्ष कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, कुछ भी हासिल नहीं हो रहा है, उनके जीवन की गाड़ी बहुत धीमे धीमे चल रही होती है। लेकिन अचानक से चालीस से पैंतालीस आते आते एकदम ही उनके जीवन में बड़ा अच्छा बदलाव आता है और चीज़ें बहुत अच्छी होने लगती हैं, जातक बहुत आगे निकल जाते हैं। ये समझिए चालीस वर्ष की उम्र में आए, फिर पचास वर्ष की उम्र में उनके पास इतना धन संपत्ति, मान सम्मान, इतना नेम फेम आ जाता है कि लोग अचंभित रह जाते हैं, खुद सरप्राइज रह जाते हैं कि इनके जीवन में ये काया पलट कैसी हुई भाई। तो आपकी हथेली में भी एक ऐसा ही साइन बन रहा है जो बहुत कम हथेली में बनता है, उसकी ओर हम जाएंगे, लेकिन पहले आपकी हथेली को देख लेते हैं क्या कह रही है आपकी हथेली। यहाँ पे आप देखोगे आपकी हथेली यहाँ पे एक आयताकार किस्म की बनती हुई दिखाई दे रही है। और देखें तो ऐसा व्यक्ति जो है दार्शनिक किस्म का व्यक्ति होता है और ज़्यादातर काम बोलने से या मस्तिष्क से ऐसे लोग करते हैं, करना पड़ता है करियर के क्षेत्र में। ये समझ गए। अब देखिएगा ग्रहों का प्रभाव भी हमारे जीवन पे पड़ता है, जरूरी नहीं है रेखाओं का और केवल साइनों का प्रभाव पड़े। यहाँ पे आप देखो जो ये मिडिल फिंगर है, इसका जो ये जड़ वाला भाग है, इसको हम भाग्य स्थान कहते हैं, क्योंकि जो आप ये भाग्य की लकीर देखते हैं ना, ये यहीं पे आके रुकती है, इसलिए इसको भाग्य स्थान कहता है। मिडिल फिंगर के नीचे है तो ये शनि का क्षेत्र है, मानी शनिदेव जो हमारे कर्मों के फल को देखते हैं, जो न्याय के देवता हैं और जो हमारे एक शनि ग्रह है, वो हमारी हथेली के बीचों बीच निवास करते हैं।
यहाँ पे वर्तमान समय में ये बहुत ज़्यादा बैठा हुआ है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा उठा हुआ दिखाई दे रहा है। आप सरल रूप से देखिएगा, ठीक है ना, तो इस रूप में ये गड़बड़ अवस्था में रहता है, ये रुष्ट अवस्था में है आपकी हथेली में। और देखिएगा ज्योतिष में जो नौकरी का पार्ट है ना, वो पूरी तरह जो है इन्हीं के अधीन है। व्यक्ति को नौकरी कैसे मिलेगी, कब मिलेगी, किन दशाओं में मिलेगी, किन स्थितियों में मिलेगी, कैसी परिस्थितियों में मिलेगी, इसके पीछे जो मुख्य ग्रह होता है ना, वो यही शनि है। हालांकि जो आपका कारोबार है, जो आपका इंडिपेंडेंट प्रोफेशन है, उसके लिए आपका ये जुपिटर का माउंट, जिसको आचार्य बृहस्पति कहते हैं, जो देवताओं के गुरु हैं, ठीक है ना, इसके लिए जिम्मेदार ये होता है। और नौकरी वाले मामले के लिए ये भाग्य स्थान शनि, यही जिम्मेदार होता है। जब आपकी हथेली या कुंडली में शनि इस प्रकार से बैठा हो ना, रुष्ट हो, गड़बड़ हो, बेहतर ना हो, तो ऐसी दशा में नौकरी पाने में अस्थिरता रहती है, नौकरी करने में समस्याओं की संभावना बन जाती है, या नौकरी बदलने में भी बहुत ज़्यादा समस्या आ जाती है, ठीक है ना, बड़ी दिक्कत होती है। अगर आपका शनि बिगड़ा हुआ है, हथेली में इस तरह का है, रुष्ट है, गड़बड़ है, तो ऐसी दशा में आप अगर नौकरी पा भी जाएं तो नौकरी आप कर नहीं पाते हैं और बार-बार नौकरी में बदलाव होने की संभावना बनती है। अगर नौकरी करने कर भी रहे हैं तो नौकरी में एडजस्टमेंट नहीं हो पाता है। नौकरी करते जा रहे हो, घिसते जा रहे हो, तो भी जो है नौकरी में जो है पदोन्नति नहीं होती है, नौकरी में उन्नति नहीं होती है। और शनि इस तरह से हो जिस तरह से आपकी हथेली में बैठा हुआ है, तरक्की तो नौकरी में नहीं मिलती है, ये बात तो संभव है, लेकिन ये क्षेत्र जब इतना उठ जाता है तो ये बेवजह की चिंताएं भी व्यक्ति के जीवन में देता है। व्यक्ति हमेशा सोचता रहता है, चिंता करता रहता है, और जीवन में अगर सब कुछ भी होगा तो भी जीवन की खुशियां हैं ना, जो उन खुशियों में कमी देने का ये कार्य करता है। व्यक्ति कई बार दुखी हो जाता है। व्यक्ति के जीवन में अनेक प्रकार के जो है व्यभिचार उत्पन्न होने लग जाते हैं, मानी जो विचार होंगे डरावने किस्म के विचार होने लग जाते हैं, या अजीब अजीब ख्यालात जो है व्यक्ति के जीवन में आने बैठ जाते हैं। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा बैठा हुआ हो व्यक्ति, करियर के क्षेत्र में विशेषकर इस्तेमाल ज़्यादा होता है।
तनाव की स्थिति रखता है ये। आप काम बहुत सब कुछ आप कर लो, लेकिन श्रेय दूसरा कोई ले जाएगा, क्रेडिट किसी दूसरे को मिल जाएगा, आप इस्तेमाल होंगे, बस धोखा खाएंगे, क्योंकि शनि इसी रूप में बैठा हुआ है। और जो प्रभाव इसका है, जो इसका पैमाना है, ये साढ़े सात वर्षों तक प्रभाव देगा अपना, आंशिक रूप से देगा लेकिन देगा। हाँ, इसके जो पीड़ा है, जो इसका नेगेटिव प्रभाव है, उसको कम किया जा सकता है। और इसका जो तत्व है वो लोह तत्व है। और प्राकृतिक ढंग से अगर हम इसका उपाय करते हैं, थोड़ा जीवनचर्या बदलते हैं, तो नौकरी के मामले में ये आपको एक बेहतरीन नौकरी देगा। और नौकरी के मामले में एडजस्टमेंट ही नहीं, पदोन्नति भी कराएगा, क्योंकि अपने जो नेगेटिव प्रभाव है छोड़ देगा। आपका जो बेवजह की चिंताएं हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। तो इसलिए शनि का बहुत ज़्यादा प्रभाव जीवन में रहता है और जीवन में जो है इसका प्रभाव को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। मुख्य मुख्य चीज़ें पहले देख लेते हैं। दूसरी बात यहाँ पे देखें, आपका जो चंद्रमा है, चंद्रमा भी यहाँ पे निगेटिव भाव में है वर्तमान समय में। और चंद्रमा जब निगेटिव भाव में रहता है तो मन का को गड़बड़ करता है, मानसिक परेशानी से ग्रसित करता है व्यक्ति को। कई बार व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा भावुक हो जाता है या इमोशनली परेशान हो जाता है और काम में मन नहीं लगता है, मन अच्छा नहीं रह सकता है। और मन से सीधा जुड़ा हुआ है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। जैसे हमारा मन सही नहीं रहेगा तो हमारा पेट भी कभी कभार सही नहीं रहेगा। चंद्रमा बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाए तो माँ का सुख नहीं मिल पाता है। चंद्रमा खराब होने बैठ जाए, नींद आने में दिक्कत आने बैठ जाती है और व्यक्ति सही से अपने काम को नहीं कर पाता है। शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है ना, वो थोड़ा थोड़ा कमज़ोर होने बैठ जाता है। ये चीज़ आपकी हथेली में दिखाई दे रही है। आप देखिएगा एक चीज़ और दिखाई दे रही है। क्या दिखाई दे रही है? आपकी हथेली में पूरी तरह से सभी जगह यहाँ पे गौण गौण रेखाएं, छोटी छोटी रेखाएं जो है एक दूसरे को काटती हुई दिख रही हैं। ये भी एक नेगेटिव पॉइंट है। अगर हथेली में इस तरह से गौण रेखाएं एक दूसरे को काटती जाएं तो व्यक्ति की हथेली में पैसा नहीं टिकता है, पैसा आना दूभर हो जाता है। अगर आ भी जाए, चाहे लाखों करोड़ों में आ जाए, लेकिन हथेली में व्यक्ति पैसा नहीं टिका पाता है। मानी जो सेविंग होनी चाहिए वो सेविंग नहीं कर पाता है। और ये वर्तमान समय को दिखाता है, व्यक्ति के वर्तमान समय को ये तनाव युक्त कर लेता है, मुक्त नहीं करता, ये तनाव युक्त करता है, मानसिक परेशानी को जन्म देता है, संघर्ष को जन्म देता है। और आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उसमें तीव्र गति से रोक लगाने का कार्य करता है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है उस तरह से जो है चीज़ें उभर कर नहीं आती हैं। और घर के बाहर जैसे भी रहे, लेकिन घर के अंदर आते ही मानसिक तनाव में वृद्धि होती है और व्यक्ति धन के हिसाब से, करियर के हिसाब से नीचे स्तर तक आने बैठ जाता है। तो इसलिए नेगेटिव ऊर्जा और आपका जो है शनि और आपका जो है चंद्रमा, इसको ठीक करना है, थोड़ी सी जीवनचर्या बदलनी है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, सूर्य को देखिएगा, सूर्य में सारा कुछ अच्छी चीज़ है और भी अच्छी चीज़ है बताता हूँ, लेकिन सूर्य कमज़ोर है तो वर्तमान समय क्या बता रहा है सूर्य के हिसाब से, देख रहे होंगे ना आप, सरल तरीके से देखिए, ये देखिए, ये जो है जैसे ये चीज़ें उभरी हुई है ना, वैसे नहीं उभरा है। आपकी हथेली में ये बहुत ज़्यादा गड्ढानुमा है यहाँ पे, तो सूर्य कमज़ोर होता है। प्रैक्टिकल रूप से देखिएगा, अगर सूर्य कुंडली में कितना भी बेहतर हो, अगर हथेली में इस रूप में बैठा है तो ये आपके प्रत्यक्ष प्रमाण को दिखाता है, इसी के अनुरूप आपको फल मिलता है। चाहे कुंडली में ये राजयोग बना रहा हो, लेकिन हथेली में इस तरह से बैठा है ना, तो आप प्रैक्टिकल रूप से देखना अपने जीवन में, आपको अपनी मेहनत का, अपने परिश्रम का न तो पूरा श्रेय मिल पाता है, न पूरी क्रेडिट उसका मिल पाता है। जो योग्यता, जो क्वालिटी आपके अंदर है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आती हैं। चाहे आप नौकरी कर रहे हो, चाहे आप व्यवसाय कर रहे हो, चीज़ें उस तरह से उभर कर नहीं आती हैं, वो विस्तार नहीं मिल पाता है जो विस्तार मिलना चाहिए था, वो फैलाव नहीं मिल पाता है। सूर्य के कमज़ोर होने से रास्ता नहीं मिल पाता है, काम बनते बनते व्यक्ति के अटक जाते हैं। अगर आपको फैलाव चाहिए, आपको विस्तार चाहिए, आपको तरक्की चाहिए, आपको प्रसिद्धि भी चाहिए, तो अपने सूर्य को मजबूत करिएगा, हथेली के सूर्य को। कुंडली के सूर्य तो ठीक है, राजयोग दे रहा है वो अलग बात है, लेकिन फर्क आपका इसका पड़ेगा। ये राजयोग नहीं दे रहा है यहाँ पे, ये आपकी मेहनत का, आपकी परिश्रम का न तो श्रेय दे पा रहा है, न क्रेडिट दे पा रहा है। नौकरी कर रहे हो, व्यवसाय कर रहे हो, उसमें फैलाव नहीं दे पा रहा है। यहाँ पे बैठा हुआ है आपका सूर्य। अब यहाँ पे एक एक चीज़ थोड़ा सा देखते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और भी दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपके जो है ये क्षेत्र जो है बृहस्पति का है, आचार्य हैं ये, गुरु हैं, देवताओं के गुरु हैं ये, और हमारे हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं। वर्ग के साइन बना रहे हैं, एक विंडो जैसी बन रही है ना। आने वाले समय में आपको जो है एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन होगा, धन मिलेगा, और आपको अपने क्षेत्र में इतनी अच्छी खासी नॉलेज है कि उसकी आप टीचिंग दे सकें, इस चीज़ को ये बता रहा है। आपके अंदर एक कुशल प्रशासक के गुण भी है, लेकिन देखिएगा यहाँ पे थोड़ा समझिएगा, साइन बने हुए हैं, लेकिन बृहस्पति जो ऊर्जा देता है इन साइनों को, इन चिन्हों को, वो ऊर्जा नहीं दे पा रहा है। ठीक है ना? ये क्या है? ये धन का ग्रह माना गया है। आपकी हथेली में साधारण अवस्था में बैठे हुए हैं वर्तमान समय में, और इस अवस्था में ये आपके अंदर थोड़ी सी साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। हाँ, हंसमुख स्वभाव जरूर रहेगा, देखा जाए तो दयालु और परोपकार की भावना भी रहेगी। आर्थिक पक्ष ठीक ठाक रहेगा। यश प्राप्ति के लिए मन में बहुत ज़्यादा झुकाव रहने वाला है। स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाले लोगों में से एक होंगे, लेकिन ये यहाँ पे साधारण भाव में है। तो वर्तमान समय में अपने से बड़ों का, चाहे वो पद में बड़ा हो, चाहे वो उम्र में बड़ा है, बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलने की संभावना नहीं दिखाई दे रही है। दूसरा अगर बात करें, ये इस तरह से साधारण भाव में है, तो चाहे आप शिक्षा के क्षेत्र में काम कर रहे हो या सोच रहे हो, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में हो, मैनेजमेंट के क्षेत्र में हो, चिकित्सा के क्षेत्र में हो, वाणिज्य के क्षेत्र में हो, बैंकिंग इत्यादि में, कानून के क्षेत्र में हो, किसी भी कानून के क्षेत्र में, ऐसे क्षेत्र में यदि कार्य कर रहे हो या सोच रहे हो तो इसमें अभी तरक्की नहीं दिखाई दे रही है। लेकिन बृहस्पति अच्छे होते हैं तो तरक्की मिलेगी, पर अभी नहीं दिखाई दे रहे हैं। अब हम जो है आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करते हैं, उससे पहले उस साइन को बता लेते हैं और जो है किस तरह से योग बन रहे हैं उसको भी बता लेते हैं। देखिएगा, सबसे पहले तो यहाँ पे देखो सूर्य रेखा बहुत सुंदर अवस्था में है, और जब सूर्य रेखा इतनी सुंदर अवस्था में होती है और शायद ये जो है चंद्रमा से निकल कर जाती हुई दिखाई दे रही है, सुंदर देखिएगा, और भी अच्छे आएगी तो और भी अच्छी प्रगति होगी। अगर सूर्य रेखा चंद्रमा से आरंभ होती हो तो इसमें संदेह नहीं होता है कि व्यक्ति का भाग्य चमकेगा। पर ये जो उन्नति आपकी होगी केवल अपनी अपनी निजी परिश्रम द्वारा न होकर कर दूसरों की इच्छा और उनकी सहायता पर भी निर्भर करेगी, ये निश्चित यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो आपको जो है अपना व्यवहार इस प्रकार से रखना है कि दूसरों की सहायता मिले, दूसरों का सहयोग भी आपको मिले। अब यहाँ पे देखिएगा सुंदर रूप से, यहाँ पे अभी पूरा नहीं बना लेकिन बन रहा है, एक योग बनता हुआ यहाँ पे साफ अवस्था में दिखाई दे रहा है। ये इस तरह से जा रहा है और ये इस तरह से जा रहा है, और ये अगर यहाँ से चला जाता है या जो है यहाँ पे चला जाता है, पूरा बन जाता है, तो एक पद्म का साइन बनता हुआ आपकी हथेली में दिखाई दे रहा है। सूर्य पर्वत पर पद्म का साइन।
और सूर्य पर्वत पर पद्म का चिन्ह अगर स्पष्ट रूप में हो तो व्यक्ति के, व्यक्ति जो है अपनी जॉब में बहुत ज़्यादा तरक्की करता है, बहुत ज़्यादा। जिस भी फील्ड में ऐसा व्यक्ति करियर बनाता है उस फील्ड में जो है टॉप लेवल तक पहुंच जाता है, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, इस चीज़ का फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन ऐसा व्यक्ति टॉप मोस्ट हो जाता है। विदेश में यात्रा करना और जीवन काल में शून्य से उठकर आखिरी पायदान को छूना ऐसे व्यक्ति की खासियत होती है। नेम फेम ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा मिलता है। बहुत सारे लोग ऐसे जातकों को मान और सम्मान की नज़रों से देखते हैं, क्योंकि ये सूर्य है। सूर्य आपके विस्तार और आपके मान सम्मान और आपका प्रसिद्धि का ग्रह है। बहुत अच्छा साइन अभी अधूरा है, लेकिन बनने वाला यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब थोड़ा उस रेखा को देखें जो रेखा इसको इफेक्ट करवाएगा। यहाँ पे करियर और धन की रेखा आपकी इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है और ये चंद्रमा से युक्त है, शनि पे पहुंच रही है। ये रेखा बहुत ज़्यादा मेहनत कराती है, बहुत ज़्यादा परिश्रम कराती है, तब जाके बयालीसवें से लेके पैंतालीसवें साल के बीच में व्यक्ति को चैन मिलता है और पैंतालीसवें साल के आसपास ये भाग्योदय कराती है। लेकिन जब ये भाग्योदय कराती है तो व्यक्ति को प्रत्येक दिन अर्निंग आती है। ऐसे लोगों को अपने वाहन का, अपने मकान का और अपने घर का सुख, अपने व्यवसाय का, जिसको हम व्यापार कहते हैं, उसका सुख निश्चित तौर पे मिलता है और बहुत अच्छा पैसा एक टॉप मोस्ट होने की यहाँ पे निशानी है। एक जो है अगर कहें करियर की रेखा अच्छी है, लेकिन वर्तमान समय में क्या है, एक रेखा यहाँ से आके इसको काट भी रही है। तो जब यहाँ पे काटती है तो आपके लिए एक संदेश छोड़ रही है ये कि भावनाओं के वशीभूत होकर जल्दबाजी में गलत निर्णय मत लेना, क्योंकि अगर आपने गलत निर्णय ले लिया तो केवल धन और करियर के मामले में अपने स्वयं के विकास को अवरुद्ध कर लेंगे और फिर कहीं के नहीं रहेंगे। ये आपकी जो है ये रेखा कह रही है। वहीं हम इस रेखा को देख रहे हैं, यहाँ पे यहाँ पे एक त्रिकोण भी बनता हुआ दिखाई दे रहा, बहुत सुंदर, और ये सूर्य का भाग है। सूर्य पर त्रिकोण का निशान होना व्यक्ति को बुद्धिमान बनाता है। ऐसा जातक कला के भी पारखी होते हैं और सिद्धहस्त होते हैं। सूर्य पर्वत पर इस निशान का होना व्यक्ति के धनी होने की भी निशानी होती है। संभव है असंभव नहीं है ऐसा व्यक्ति करोड़पतियों की सूची में अपना स्थान बनाए। अगर ऐसा व्यक्ति पैतृक रूप से कितना भी निर्धन हो, आर्थिक संपन्न ना भी हो, तो भी अपनी प्रतिभा के बल पर, अपनी मेहनत और अपने पौरुषत्व के बल पर बहुत अधिक धन और बहुत बड़ी प्रसिद्धि हासिल करते हैं। आपके अच्छे साइन बन रहे हैं, लेकिन क्या है, वर्तमान समय अच्छा नहीं है, ग्रहों की वजह से, नेगेटिव ऊर्जा की वजह से। अब यहाँ पे देखिएगा, आपकी जो ये उंगली है जिसे बृहस्पति की उंगली कह रहे हैं, ये झुक रही है पूरी तरह से आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। और जब ये मिडिल फिंगर की तरफ झुकती है ना, तो व्यक्ति के अंदर धार्मिक भावनाओं को जन्म देती है। आप ईश्वर में विश्वास रखने वाले व्यक्ति हैं, ईश्वर के प्रति श्रद्धा भाव रखने वाला व्यक्तित्व आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरा, अगर हम बात करें, मिडिल फिंगर यहाँ पे अच्छी खासी लंबी दिखाई दे रही, किसी की तरफ नहीं झुक रही है। इसका मतलब है बुद्धिमत्ता से विवेकीपूर्ण ढंग से काम करने वाला व्यक्तित्व भी आपका है। कायरता आपके जीवन में कभी नहीं आएगी, हमेशा मेहनत करेंगे और अपने बदौलत अपने जीवन को बहुत आगे बढ़ा कर ले जाएंगे। रिंग फिंगर देखें, झुक झुक रही है, और कहाँ झुक रही है? ये झुक रही है मिडिल फिंगर की तरफ। और जब हमारी रिंग फिंगर मिडिल फिंगर की तरफ झुकती है ना, तो व्यक्ति के अंदर नेम और फेम पाने की इच्छा प्रबल रूप लेती है। यहाँ पे देखो, आपकी जो कनिष्ठा उंगली है ये भी पूरी तरह से झुक रही है और आपकी रिंग फिंगर की तरफ इसका झुकाव है। ये आपके अंदर पैसा कमाने की ललक को पैदा कर रही है। दुनिया की तरह ही आपकी सोच भी इस उंगली के अनुसार बनी हुई है, धन कमाया जाए, पैसा का अर्जन किया जाए, लेकिन ये सूर्य पर्वत के पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है। मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में, अकाउंटेबिलिटी में और कहीं ना कहीं अपनी बात को एक लाइन में प्रभावशाली ढंग से नहीं रख पाते हैं। इस चीज़ का आपको गहन से अध्ययन करना होगा और इस चीज़ को बढ़ाना होगा, कम्युनिकेशन स्किल्स को। दूसरी बात यहाँ पे देखो, सभी उंगलियों का झुकाव वर्तमान समय में मिडिल फिंगर की तरफ दिखाई दे रहा है, शनि की उंगली की तरफ। ये नेगेटिव है, ये अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि अगर ऐसा हो तो व्यक्ति कई बार दुखी हो जाता है। जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी देने का कार्य ये उंगलियां करती हैं। अब हम थोड़ी सी एक और जगह चलते हैं, क्या कहती है आपकी हथेली।
अगर हम आपका अंगूठा देखते हैं तो लंबा है और लचीला है। परिस्थिति के अनुसार ढलने वाला व्यक्तित्व यहाँ पे आपका दिखाई दे रहा है। और जो पहला पोरवा है लंबा और नुकीला है। जीवन में इच्छा शक्तियाँ बहुत अच्छी हैं। और देखें सेकंड पोरवा भी अच्छा खासा है, तर्क शक्ति भी बेहतरीन है, अंगूठे के हिसाब से सुंदर तर्क शक्ति है। और यहाँ पे एक चीज़ और देखते हैं, लगभग लगभग दोनों पोरों के बीच में यव का आकृति बनती हुई भी दिखाई दे रही है, हल्के रूप में है लेकिन दिख रही है। हाँ, भाव किस्म का व्यक्तित्व भी रहेगा, इमोशनल किस्म का व्यक्तित्व, नाजुक हृदय का व्यक्तित्व भी रहेगा। और अपने जीवन काल में चाहे किसी भी रूप में हो, अपने घर का सुख, अपने घर के सुख की प्राप्ति यहाँ पे निश्चित ही दिखाई दे रही है। अब देखिएगा, आपकी यहाँ पे जो हृदय की लकीर है इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ इस तरह से लकीरें आ रही हैं। मतलब अपने पेरेंट्सों के प्रति भी जो है सेवा भाव रहने की संभावना ज़्यादा दिखाई दे रही है। आचार्य बृहस्पति से युक्ति बना रही है, बहुत अच्छा है। आपका जो व्यक्तित्व रहेगा केवल अपने स्वार्थ के लिए, अपने हित के लिए सोचने वाला ना होकर सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व रहने वाला है। अपने क्षेत्र में अच्छी खासी नॉलेज अर्जन करने वाला व्यक्तित्व रहने वाला है। बुद्धिमत्ता से काम करेंगे, इसकी संभावना दिखा रही है। तेजस्वी होंगे और हृदय से प्रेम करने वाला व्यक्तित्व रहेगा। जो आपसे जुड़ जाता है, आपका साथ निभाता है, आप भी उसका साथ अंत तक निभाएंगे, इसकी भी संभावना दिखाई दे रही है। और निर्मल हृदय का व्यक्तित्व आपका बना रहेगा। लेकिन योग तो अच्छे बन रहे हैं, पर शनि और सूर्य जब तक अच्छा नहीं होता है तो आपको वर्तमान समय में जो मान, पद, प्रतिष्ठा, ऊंचे पद की प्राप्ति होनी थी, वो इसमें थोड़ा शंका के भाव में आते हुए दिखाई दे रही है। लेकिन यहाँ पे देखोगे आपकी हथेली में सूर्य की रेखा बहुत अच्छी और विकसित अवस्था में दिखाई दे रही है। इसका मतलब है आप निश्चित ही नौकरी कर रहे होंगे तो जब आपका शनि और आपका सूर्य अच्छी अवस्था में आएगा, निश्चित रूप से आपको उच्च पद की प्राप्ति होगी। या आप चाहें व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और भी काम करें, समाज में एक लग्जरियस जीवन, एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगे, ये निश्चित यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर देखें आपके मस्तिष्क की रेखा सीधा सीधा आ रही है, ऊर्ध्व चंद्र से युक्ति बना रही है, ये भी बहुत अच्छा है। ऐसे लोग विवेकवान होते हैं क्योंकि मस्तिष्क की रेखा है। अपने विवेक से आप हर समय कुछ ना कुछ सोचने वाले व्यक्ति हैं और आने वाले समय में मस्तिष्क से ही कार्य करने वाले होंगे। आप कह सकते हैं चाहे प्राइवेट नौकरी करें, चाहे सरकारी नौकरी करें, उच्च पदस्थ की पोजीशन यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं।
किसी भी क्षेत्र में हो, लेकिन अपने विवेक से ही ज़्यादा काम करेंगे, इसकी संभावना ज़्यादा दिखाई दे रही है। जीवन की रेखा देखें आप, जीवन की रेखा आपकी इस तरह से जाती हुई और सीधा केतु पर्वत की ओर दिखाई दे रही है। जीवन में थोड़ा उतार चढ़ाव और अस्थिरता हमेशा बनी रहेगी, चाहे आप कितना भी टॉप लेवल पे पहुंचो। हाँ, जीवन का जो सत्य है निर्वाण, वो बहुत अच्छा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, क्योंकि केतु को निर्वाण का साधन माना जाता है। ये बहुत अच्छा है, लेकिन बहुत बड़ा कष्ट यहाँ पे नहीं दिख रहा है। एक रेखा इस तरह से यहाँ पे इन दोनों के बीच में जा रही है। जीवन में एक चीज़ तो बहुत है कि आप अपनी इच्छाओं को पूरा जरूर करेंगे जीवन काल में। जब आपके ग्रहों की स्थिति अच्छी होगी ना, और जब ये करियर और धन की रेखा आपकी फल देने बैठेगी ना, तो आपको अपने वाहन का, अपने घर का और अपने व्यापार का बहुत अच्छा लाभ होगा और प्रत्येक दिन धन का आगमन आप करेंगे। अच्छा खासा धन की प्राप्ति आपको अपने जीवन में होगी और एक श्रेष्ठतम स्तर तक आप पहुंचेंगे, इसकी संभावना बहुत ज़्यादा है आपकी हथेली में। और कहें तो कहीं ना कहीं विदेश में भी सेटलमेंट होने की रेखा बनती हुई दिखाई दे रही है। अभी तो नहीं बनी पूरी, लेकिन बनती हुई दिखाई दे रही है। व्यापार की ओर भी आपका मन मस्तिष्क बहुत ज़्यादा जा रहा है, इस ओर भी अच्छा खासा दिखाई दे रहा है। देखो यहाँ पे जो अंगूठा है उसके नीचे वाला जो ये भाग है, इसको शुक्र का पर्वत कहते हैं और इसके बारे में मेरे व्यूअर्स तो अच्छी तरह से जानते हैं। कला है, सौंदर्य है और सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन के लिए हथेली में इसका पुष्ट होना, इसका सुंदर होना बहुत ज़रूरी है। आपकी हथेली में ये शुक्र का पर्वत सुंदर रूप में उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में है, आप निश्चित ही तेजस्वी होंगे और चेहरा भी आपका जो है बहुत अच्छा होगा और पर्सनालिटी भी आपकी अच्छी है। हर परिस्थिति को झेलने की क्षमता भी शुक्र आपको दे रहा है। नई चीज़ों के प्रति रुझान बना हुआ है। अपनी पर्सनालिटी पर खूब ध्यान देना, अपने को मेंटेन रखना, ये चीज़ें आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन यहाँ पे बहुत सारी रेखाएं भी दिख रही हैं जो अच्छा नहीं है। किसी चीज़ को लेकर आप थोड़ा परेशान भी हैं, सोच भी ज़्यादा रहे, चिंता भी कर रहे हैं और वर्तमान समय में बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम के बाद भी अभाव की स्थिति जन्म लेती हुई दिखाई दे रही है और थोड़ा मानसिक प्रॉब्लम भी, मानसिक परेशानी भी शुक्र आपको देता हुआ दिख रहा है।
मंगल की बात करें तो यहाँ से एक रेखा जो है पैंतालीसवें वर्ष में राहु की रेखा निकल करके और बुध से युक्ति बना रही है। ये बहुत अच्छी बात है। ये बुध के गुणों में वृद्धि करती हुई इस समय दिखाई दे रही है और कहीं ना कहीं जो है आपको दो तरफा लाभ मिलेगा या व्यापार में अपार सफलता की प्राप्ति होगी। इस और ये जो है ज़्यादा इशारा करती हुई दिखाई दे रही है। वहीं अड़तालीसवें वर्ष में भी एक रेखा सूर्य से युक्ति बना रही है और कहीं ना कहीं जो है आपको यश की प्राप्ति होगी, सरकार द्वारा लाभ की प्राप्ति होगी। इस और भी ये रेखा ले जाती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है और मान प्रतिष्ठा बहुत अच्छी रहने वाली है। वहीं बात करें, एक रेखा जो है अट्ठावनवें वर्ष में सूर्य से मिलन कर रही है शनि से। कहीं ना कहीं अट्ठावनवें वर्ष में जो है धन में बहुत बड़ा लाभ की ओर ये ले जाती हुई दिखाई दे रही है। आपका दोनों मंगल बहुत अच्छे हैं, जो आपको पराक्रम दे रहे हैं, जो आपको जो है एनर्जेटिक स्वभाव देते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। मैंने इन तीनों पर्वतों की बात कर ली है और आपका बुध की ओर चलते हैं। बुध आपका बहुत सुंदर अवस्था में है। हर प्रकार की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाले व्यक्तित्व आपका है। योजना बनाकर चलते हैं, ये आपका विशेष गुण है। जो भी कार्य आप प्रारंभ करते हैं, इस बुध की वजह से पूरा अवश्य करते हैं और आपकी हथेली में बुध वास्तव में विकसित अवस्था में दिखाई पड़ रहा है। मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिरता हासिल होगी। सामने वाले को किस प्रकार से अपने पक्ष में करना है, ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। और आने वाले समय में जब करियर और धन की रेखा भी अपनी अच्छी अवस्था में आएगा, ये पद्म का साइन जब एक्टिव हो जाएगा तो व्यापारिक कार्यों में ही विशेष सफलता की प्राप्ति यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये लचीला भी है, ये जो है एक सौंदर्य बिखेरता हुआ भी दिखाई दे रहा है। ठीक समय की तलाश में रहेंगे और समय का पूरा पूरा उपयोग करने में भी दक्षता हासिल होगी। बहुत अच्छा है आपका बुध। बाकी मैंने सारी चीज़ों का यहाँ पे विवरण दे दिया है, देखिएगा। अब मैं आपको इस वीडियो के साथ उपाय लिख करके भेज रहा हूँ, उनको विधिवत तरीके से करने की कोशिश करें तो बड़ी सफलता प्राप्त होगी। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।